हेलो एब्रीवन वेलकम टू शमीम्स किचिन आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बहुत ही खस्ता और क्रिस्पी नमक पारे और ये सभी की फैबलिट होती है आप इसे टी टाइम के लिए और सफर में ले जाने के लिए बना सकते हैं तो आए इसे बनाने स्टार्ट करते हैं तो और बी क्रिस्पी बनाने के लिए दो टेबल इस्पून सूजी भी इसमें एड़ कर सकते हैं आप इसमें हाफ टीस्पून अजवाइन लेकर हाथों से इस तरह से क्रश करके इसमें एड़ कर देंगे जिससे इसका फ्लेवर और भी जादा बढ़ जाएगा और अब इसमें ह जितने आप दो कईिद से घ्म और के टाँ और विल्कल सक्त कर तयार करेंग हम रोटी पराठा बनाते हैं तो इसे पुछा के लिए र्ड़ना है तो इसको हम कभण के लिएBlack और और दस मिनट रेस्ट पर रखने के बाद इसे एक से दो बार और नीट कर लेंगे जिसे और भी जादर स्मूध बन जाएगा और अब इसे हम दो पार्ट में डिवाइट कर लेंगे और बड़े साइज का पेड़ा बना कर तयार कर लेंगे अब सर्फिस पर थोड़ा सा मैदा करेंगे और अब जो हमने पेड़ा बनाया है उसे हाथों से फ्लाइट कर लेंगे और इस तरह से रोलिंग पिंसे रोल करके इसको पतला सा शीट बना कर तयार करेंगे तो शीट को इस तरह से तयार कर लिया है और थिकनेस आप देख सकते हैं जिस तरह से रोटी का थिकनेस ह रखना है और अब knife या फिर pizza cutter की help से इस तरह से strips में काट लेंगे और इसे दूसरी तरफ से इस तरह से काट लेंगे बिल्कुल नमक पारे का shape बन जाएगा और अब इसकी ऊपर थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और ब्रश की हेल्फ से इसको स्प्रेड कर लेंगे मकसद सिर्फ यह है कि एक दूसरे से चिपकेंगे नहीं और अब इसे इस पैचुला से इस तरह से उठा लेंगे और इसे उठा कर एक प्लेट में रख लेंगे और यह बिल्कुल भी एक दूसरे से चिपकेंगे नहीं और इस पर हमने मैदा इसलिए डस्ट किया है ताकि जब हम इसे प्लेट में एक साथ रखें तो एक दूसरे से इस्टिक ना हो और इसी तरह से दूसरा शीट बना कर इसे लंबे लंबे पतले स्टिक्स में काट लेंगे और सारे नमक पारे हमने इसी तरह से बना कर तयार कर लिए और यह बहुत ही आसानी से बन भी गया है तो अब हम इसे फ्राई करेंगे तो यहाँ पर एक पैन में ओयल को हमने अच्छी तरह से गरम कर लिया है और इसके बाद इस ट्रेनर में इस तरह से लेकर नमक पारे को ओयल में डाल देंगे और अब इने फोक की हल्ब से अलग कर लेंगे और लो फ्लेम पर इसे हम पकाएंगे जिससे कि अंदर तक अच्छी तरह से कुख हो जाएंगे और बीच बीच में नमक पारे को चलाते रहेंगे जिससे कि इन पर इवन कलर बना रहेगा और इसे लो फ्लेम पर 5-6 मिनट के लिए फ्राई कर लेना है जब इस पर गोल्डेन कलर आ जाए तब तक हम इसे फ्राई करेंगे और अब यह देखे बिल्कुल क्रिस्पी हो गये हैं इन पर सुनहरा कलर आ गया है तो अब इसे इस ट्रेनर में निकाल कर रखते जाएंगे जिससे जो भी एक्स्टरा ओयल होगा वो निकल जाएगा जब हलका सुनेरा कलर आ जाए तब ही इसे ओयल में से निकाल लेंगे इसके बार में भी इसका कलर डार्क हो जाता है तो सेकिंड बैज को भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे तो बहुत इजी है इसे बनाना 5-6 मिनट का टाइम लगता है इसे अच्छी तरह से फ्राई होने में और जब इस पर सुनेरा कलर आ जाए तब इसको आयल में से निकाल लेंगे तो देखा आपने बिल्कुल मार्किट की तरह नमक पारे आप घर पर बना कर तयार कर सकते हैं तो बहुत ही खस्ता और क्रिस्पी नमक पारे बनकर तयार हुए हैं इसको बनाना भी बहुत आसान है और आप इसे इसी तरह से बनाकर किसी भी एर टाइट कंटेनर में रखकर लंबे टाइम तक स्टोर कर सकते हैं ये काफी लंबे टाइम तक क्रिस्पी बने रहते हैं तो आप इसे बनाईए और इंज्वाइ कीजिए वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नहीं रेसिपी के साथ थैंक्स वर वाचिंग वीडियो अलाहाफीज